हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 का टॉपिक 9 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे दक्कन का ग्रामीण समाज के बारे में। दोस्तों, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है और कई बार Exam में पूछा भी गया है। ग्रामीण समाज के बारे में हम जब बात करते हैं तो गाँव का रहन सहन किस प्रकार का था, गाँव की सामाजिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, इसके बारे में हम बात करते हैं। अब देखो, ये जो क्वेश्चन है नॉर्मली 7वीं से 12वीं शताब्दी के बीच का है, मध्यकालीन युगीन का मिडाइवल टाइम पीरियड का क्वेश्चन है, जहां पे पूछा जा रहा है कि 7वीं से 12वीं शताब्दी के बीच में मध्यकालीन भारत के अंदर में जो दक्कन का ग्रामीण समाज था, गांव का स्वरूप था, गांव का जो सामाजिक व्यवस्था थी वो किस प्रकार की थी, वो हमें यहाँ पे बताना है। अब देखो, गाँव के लिए नॉर्मली गाँव के लिए यहाँ पे मौजा शब्द का उपयोग किया जाता है, देह शब्द का उपयोग किया जाता है। अगर वो गाँव क्षेत्र में बड़ा है तो उसको कस्बा कहा जाता था, ठीक है। गांव के अंदर में कई सारे ब्लॉक्स में बटे होते थे, ठीक है। ब्लॉक्स कहने का मतलब क्या, उनको थाल कहा जाता था गांव के अंदर में, ठीक है। अलग अलग पार्ट्स में डिवाइडेड होते थे और हर एक थाल का एक मालिक हुआ करता था, जिसे थाल स्वामी के नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो इस तरह से थाल स्वामी आते थे। और एक गांव के अंदर में कई तरह के कारीगर रहा करते थे, कई तरह के हुनरबाज रहा करते थे। हुनरबाज कहने का मतलब क्या कि जैसे मान लो कोई नाई है तो नाई हो गया, बढ़ई हो गया, ठीक है। तो इस तरह से अलग अलग कारीगर रहा करते थे, लोहार हो गया, सोनार हो गया, तो मतलब कई तरह के आपको एक ही गांव में लोग दिख जाएंगे। कई तरह के पदाधिकारी जो अलग अलग पोस्ट पे रहने वाले पदाधिकारी होते थे वो रहते थे, जमींदार रहते थे। तो अलग अलग तरह के विभिन्न श्रेणियों के लोग आपको गाँव के अंदर में देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। समझ में आता है दोस्तों। यहाँ पे मैं बात करूँ, जब हम दक्कन के ग्रामीण समाज की बात करते हैं तो दक्कन का ग्रामीण समाज को संगठन करने का एक नॉर्मली 5 स्टेप होते हैं कि 5 चीज़ों से मिलकर वहाँ के गांव बनते थे, ठीक है, 5 तरह से। 5 में से पहला आता है बड़ा भूपति। अगर गांव के अंदर में बड़ा भूपति है, जिसके पास बड़ा मतलब क्या, बड़ा, ठीक है, बड़ा बेग हो गया। और भूपति मतलब क्या, भू मतलब होता है जमीन, अपति मतलब उसका मालिक, ठीक है। तो भूपति बड़ा जमीन का जो मालिक है, बड़ा भूपति जमींदार के तौर पे जिसको जाना जाता था, वो गांव को बनाता था, ठीक है। आप ये मान सकते हो 5 तत्व से मिलकर गांव बनता था, ग्रामीण समाज बनता था। तो बड़ा भूपति। दूसरे नंबर पे आ जाता है ग्रामीण अधिकारी। गांव के अंदर में कई तरह के अधिकारी होते थे जो गांव को रेगुलेट करते थे, चलाते थे, जिसके अंदर में आता है सबसे पहले ग्राम प्रधान, ठीक है। ग्राम प्रधान का कार्य क्या होता था कि किस प्रकार से गांव को चलाना है, वो मेन हेड होता था ग्राम प्रधान एक तरह से मान लो, ठीक है। मुकदम होता था, जो किसी तरह का कोई मुकदमा चल रहा है कि वारदात हुआ है तो उसके बारे में जानकारी रखना, वो मुकदम का काम होता था। तीसरा इसके अंदर में जो पोस्ट आता था वो लेखाकार का आता था, जो लेखा जोखा का काम करता था, ये ऐसा हुआ ये नहीं हुआ, वो लेखाकार का काम होता था, ठीक है। तो ये तीन चीज़ आ जाता है अपने ग्रामीण अधिकारियों के अंदर में, जो दूसरा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है एक ग्राम के निर्माण करने के लिए। तीसरा अगर मैं बात करूं तो तीसरा आता है मिरासदार, ठीक है। यहाँ पे कहा जाता है मीरा मिरासदार। मिरासदार मिरासदार क्या होते हैं कि ये ये एक थालवाइक नामक स्वामी हुआ करते थे, जो किसान एक तरह से मान लो जो थाल अलग अलग ब्लॉक्स बटे हुए ना, ठीक है, एक गांव के अंदर में थोड़े छोटे छोटे ब्लॉक्स में बटे हुए थाल, जिसको हम थाल बोलते हैं, तो उन थाल के जो मालिक हुआ करते थे, जो परमानेंट किसान के तौर पे जाने जाते थे, ठीक है, तो उन्हीं को हम मिरासदार के तौर पे भी जानते थे, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे चौथा जो चीज़ होता था, चौथे को हम कहते हैं उपारी। उपारी क्या होता था कि एक अनपरमानेंट, मतलब मान लो ये अस्थायी किसान हुआ करते थे, जो ज़्यादा समय तक किसानी नहीं करते थे, कुछ दिन किसानी कर रहे हैं, कुछ दिन कुछ और कर रहे हैं, तो उपारी भी यहाँ पे रहते थे, जो कि गांव का निर्माण करते थे। पांचवा जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे आ जाता है अगला तत्व हमारा बल बलूतेदार। बलूतेदार क्या होता था कि एक ग्राम सेवक का काम करते थे, कारीगरों का काम करते थे। अगर मान लो मेरे घर में कुछ खराब हुआ, कुछ हुआ, तो उन बलूतेदारों को बुला के लाएंगे, चाहे बढ़ी का काम है तो बढ़ी को बुला के लाए, सोनार का काम है सोनार को बुलाए, तो ये बलूतेदार यहाँ पे रहते थे। तो इन पांच तत्वों से मिलकर ग्रामीण समाज का निर्माण होता है, ये ऐसा माना जाता है इतिहासकारों के द्वारा, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे मैं बात करूँ ग्रामीण समाज की भू तथा सामाजिक स्तरीकरण, किस तरह से जमीनों को बांटा गया, उसका स्तरीकरण किस प्रकार से किया गया, तो इसका स्तरीकरण भी टोटल छह तरीके से किया जाता है, छह पार्ट में स्तरीकरण किया जाता है भूमि का। भूमि का स्तरीकरण करने का छह पॉइंट्स होते हैं। पहला पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो कहता है मिरासी कस्तकार। मिरासी कस्तकार क्या होते थे कि इनके पास अपना भूमि होता था, उस भूमि पे इनका मालिकाना हक होता था कि भैया ये जमीन किसकी है, मेरी है, तो उनके पास मालिकाना हक भी उस जमीन का रहता था और वो खेती कार्य करने का कार्य करते थे, ठीक है। तो ये मैं बता रहा हूँ अभी जो आपको बता रहा हूँ ना छह पॉइंट, ये जमीन को किस हिसाब से बांटा जाता था उसको बता रहा हूँ, एक गाँव के अंदर में किस तरह से जमीन बटा होता था, ठीक है। तो पहला आ गया मिरासी कस्तकार। इसका कहने का मतलब क्या होता था कि भाई ये जमीन किसकी है, मेरी है, मेरा जमीन पे मालिकाना हक है, जैसे मर्जी मैं यूज़ करूँ, वो खेती करूँ, जो करूँ, वो इस तरह से यूज़ करता था। दूसरा आता था उपारी कस्तकार। उपारी कस्तकार क्या होता है, उपारी मतलब ना ऐसा किसान जो परमानेंट नहीं है, किसानी नहीं करता, ठीक है, कुछ समय के लिए अस्थायी किसान होते थे, उनको उपारी किस कस्तकार के तौर पे जाना जाता था, ठीक है, समझ में आता है। तीसरा जो होता था वो कहलाता था सरकारी भूमि, ठीक है, सरकारी भूमि, जमीन का बंटवारा कर रहे हैं तो सरकारी भूमि यहाँ पे आ गया। सरकारी भूमि क्या होता था, सरकारी भूमि वो होता था कि जो किसी तरीके से मतलब दान वान दिया गया, सरकार के द्वारा इनाम दिया गया है, ठीक है, उसको हम सरकारी भूमि के तौर पे रखते थे, जिसके अंदर में अनुमति होती थी कि खेती करना चाहे घर बनाना जैसे मर्जी रहना है वो आप कर सकते हो, रह सकते हो। तो यहाँ पे सरकारी भूमि की श्रेणी में ही आता था, ठीक है। चौथा अगर आप देखोगे तो इनामी भूमि होती थी, जहाँ पे किसी के द्वारा इनाम दिया जाना, ठीक है। इनाम किस तरह का इनाम, तो धार्मिक कार्य करने के लिए, मतलब मैंने मान लो इनाम में आपको जमीन का टुकड़ा दे दिया, ग्राम दे दिया या जो भी घर दे दिया, तो उसको किस चीज़ के लिए क्या पर्पज़ होता था, तो धार्मिक कार्य करने के लिए आप मंदिर बना रहे हो, कोई भंडारा करवा रहे हो, कुछ कर रहे हो उसके लिए, प्रशासनिक कार्य करने के लिए कोई आप अपने प्रशासन का कार्य करने के लिए आपने लिया है, ठीक है, सामाजिक कल्याणकारी कार्य करने के लिए आपने लिया है वो जमीन का टुकड़ा, ठीक है। तो इस तरीके से ये चौथा यहाँ पे बन जाता है।
यहाँ पे पांचवा जो आता है हमारा वतन भूमि के तौर पे जाना जाता है। वतन भूमि क्या होता है कि जैसे मेरे पिता के बाद वो मेरी हुई, पितृक जो हम कहते हैं ना, ठीक है, मेरे बाद मेरे बच्चे की हुई तो वह पितृक हुआ। ये सबसे ज़्यादा सम्मान की बात होती थी, ठीक है, कि आपको मिलना ईजी टू अर्न होता था आराम से, क्योंकि आपके बाप ने कमाया है, मैं आपके पिताजी ने बनाया है और आपको मिल गया, ट्रांसफ़र हुआ डायरेक्टली, ठीक है। तो ये वतन भूमि के नाम से जाना जाता था और इसका नाम भी होता था, अगर आपके पास है तो नाम भी होता था। इसके ऊपर इसके ऊपर आपका राइट्स होता था, आपके पिता के बाद आपकी होगी, आप बेच सकते हो, खरीद सकते हो, जैसे मर्जी कर सकते हो, ये रख सकते हो, ठीक है। अगला जो आता है मुकासा जगह जग मुकासा करके आता है, ठीक है। मुकासा भूमि क्या होता है, ये अनिवार्य रूप से एक तरह से फौजी काश्तकारियों के लिए होता था, जो फौज वौज के लिए काम करते थे, ठीक है, जो सेना के अंदर में काम करते थे, प्रशासन के अंदर में वर्क करते थे, उनके लिए ये ज़मीन होती थी, ठीक है। तो इस तरह से छः पार्टों में इस ज़मीन को बांटा जाता था, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे ग्रामीण परिषद का निर्माण किया जाता था, जो गांव के भीतर में वाद विवाद का निर्माण सुलझाते थे, ठीक है, उनके लिए अलग अलग तरह के कार्यों का प्रबंध करते थे और अलग अलग तरीके से उसको रेगुलेट करते थे। ये पूरी व्यवस्था रहती है गाँव के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। मैंने आपको ये दक्कन का ग्रामीण समाज समझाया, जिसके अंदर में सबसे पहले तो मैंने आपको बेसिक चीज़ बताया कि गाँव को किस तरह के देखा जाता है, क्या क्या चीज़ें गाँव के अंदर में अवेलेबल है। उसके बाद मैंने आपको बताया कि इस गाँव का जो ग्रामीण समाज है उसका मुख्यतः पार्ट्स क्या क्या चीज़ें किस तरह से बनता है, जिसमें बड़ा जमींदार आ गया, उसके बाद छोटे छोटे ऐसे करके पूरे पांच टॉपिक्स ये आ जाते हैं। उसके बाद भूमि को किन टुकड़ों में बांटा जाता है, किस हिसाब से बांटा जाता है, वो मैंने आपको बताया। तो ये पूरा क्वेश्चन का आंसर आप अच्छे से लिख सकते हो, अच्छा नंबर मिल सकता है, ठीक है। और फ्रेंड्स आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको लिए वैल्यूबल लग रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने स्टेटस पे जरूर हमारे वीडियो का लिंक लगाएं, दोस्तों दोस्तों अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। एक एक लाइक एक एक शेयर से हमें मोटिवेशन होती है और हम अच्छे से वर्क करते हैं और आपके लिए वीडियो बना पाते हैं। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.